ओके, uh, तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Law of Demand, जिसे दिया है प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल ने। uh, इस पे क्वेश्चन अक्सर बनते हैं, ऑब्जेक्टिव के लिए है। uh, उनकी जो बुक है वो है प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स, जो कि 1890 में पब्लिश हुई थी, ठीक है। सो ये कुछ क्वेश्चंस पे बन सकते हैं Law of Demand से रिलेटेड। प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल, उनकी बुक है प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स, 1890 में ये बुक आई थी, ठीक है। तो Law of Demand क्या कहता है, इसे पढ़ने के लिए हम इसे दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे। तो मैंने इसे दो हिस्सों में डिवाइड किया है। तो अगर हमें समझना है तो Law of Demand क्या कहता है कि अगर किसी भी चीज़ का प्राइस बढ़ेगा तो डिमांड कम होगी, और अगर प्राइस कम होगा तो डिमांड बढ़ेगी। तो इन शॉर्ट ये है आपका Law of Demand, ठीक है। साथ ही साथ ये भी कहता है अगर इस बात को प्रूव करना है तो जो अदर थिंग्स है ना, जो हमने यहाँ लिखा है, इन सबको है ना हम कांस्टेंट कर देंगे, ठीक है। इन सबको कांस्टेंट करेंगे, यानी ये सारी चीज़ें चेंज नहीं हो रही, हम ये अज्यूम करेंगे कि ये सारी चीज़ें चेंज नहीं हो रही। अदरवाइज इसमें कोई भी चीज़ चेंज हो जाएगी ना तो हमारा जो Law of Demand है जो कहता है प्राइस बढ़ेगी डिमांड कम होगा, और प्राइस कम होगी डिमांड बढ़ेगा, वो गलत हो जाती है, ठीक है। सो अगर हमें इसे प्रूव करना है तो हमें इन सारी जो चीज़ें अदर थिंग्स जो मैंने लिखी है उन्हें कांस्टेंट करना होगा, ठीक है। तो Law of Demand हम कहते हैं सेट्रिस पैरिबस। सेट्रिस पैरिबस मतलब other thing remain constant, other thing remain constant. If price increases demand decreases, and if price decreases demand increases. ये है Law of Demand, ठीक है। अब ये सारी चीजों को हमने जो पिछले लेक्चर है उसमें देखा था, जो कि था डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड, वो चीजें जो डिमांड को अफेक्ट करती है, आपको अगर याद होगा, जिसमें हमने देखा था कि इनकम चेंज हो रही है, सब्सटीट्यूट गुड्स जो था, देन कॉम्प्लीमेंट्री गुड की बात की थी हमने, फ्यूचर चेंजेस इन प्राइस हमने देखा था। उसके अलावा हमने टैक्सेशन बढ़ रहा है तो उस पर डिमांड का क्या इफेक्ट हो रहा है, हमने ये भी देखा था कि हमारा टेस्ट या हमारी जो हैबिट है, हमारे प्रेफरेंसेस चेंज हो रहे तो डिमांड में क्या फ़र्क होता था। तो हमने हर एक फैक्टर को देखा था और हर एक फैक्टर का रिलेशनशिप देखा था, इधर वो इनवर्स रिलेशनशिप था या फिर डायरेक्ट उसका रिलेशन था।
तो हमने इस बारे में अच्छे से स्टडी किया था। अगर आपने वो लेक्चर मिस किया तो प्लीज एक बार इसे पॉज करके वो जरूर देखिए, ठीक है। सो Law of Demand बहुत ही सिंपल है अगर आपको डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड क्लियर है, ठीक है। ये एक्चुअली आपका Law of Demand है, ठीक है। लेकिन अगर इनमें से एक भी चीज जो हमने अज्यूम की है ये कांस्टेंट है, चेंज हो जाती है, तब डिमांड प्राइस के साथ अपोजिट रिलेशनशिप में नहीं आ सकता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर इनकम अगर हमारी बढ़ रही है, इनकम बढ़ रही है तो प्राइस बढ़ने से हम डिमांड को कम नहीं करेंगे। हो सकता है प्राइस बढ़े, डिमांड भी हम ज्यादा करेंगे क्योंकि हमारे, हमारी इनकम बढ़, बढ़ रही है, ठीक है। हमारा जो परचेसिंग पावर है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा, ठीक है। अगर, अ, पॉपुलेशन की अगर बात करें, हमारी पॉपुलेशन ही बढ़, बढ़ रही है, ठीक है, तो डिमांड ऑटोमेटिकली बढ़ने लग जाता है, उस वक्त प्राइस से लेना देना नहीं होता है, ठीक है। अगर हम सब्सटीट्यूट की, अ, गुड्स की बात करें, हमने एग्जांपल लिया था पेप्सी और कोको कोला। अगर पेप्सी का प्राइस बढ़ जाता है तो हम स्विच करते हैं कोको कोला पे, तो पेप्सी के प्राइस बढ़ने की वजह से कोको कोला का डिमांड बढ़ जाता है और उस वक्त कोको कोला का जो प्राइस है वो कांस्टेंट रहता है, कोको कोला का प्राइस नहीं बढ़ रहा है, ठीक है। सो उसकी वजह से डिमांड बढ़ रहा है। तो हमने यहाँ अज्यूम किया कि सब्सटीट्यूट गुड है उसका जो प्राइस है वो कांस्टेंट है। हमने यहाँ पर इनकम जो है उसे कांस्टेंट माना है, इनकम बढ़ी नहीं है ना कम हुई है। और हमने जो साइज ऑफ पॉपुलेशन है वो भी अज्यूम किया है कि वो चेंज है, ये वो बढ़ नहीं रही है। अदरवाइज हमारा जो Law of Demand है वो प्रूव नहीं हो पाएगा, ठीक है। Price of complementary good car, और हमने फ्यूल की बात कर रहे थे, अगर कार की, uh, अगर फ्यूल की प्राइस बढ़ जाती है तो कार का डिमांड ऑटोमेटिकली कम हो जाता है। तो हमने यहाँ अज्यूम किया है कि जो कॉम्प्लीमेंट्री है गुड्स जो है उसका जो प्राइस है वो कांस्टेंट है, ठीक है। फिर हमने फ्यूचर प्राइस जो है वो राइज होती है ऐसा हम एक्सपेक्ट करते हैं, उसे भी हमने कांस्टेंट रखा है कि ऐसी कोई भी प्राइजेस चेंज नहीं होने वाली फ्यूचर में, ठीक है। और फिर हमने टेस्ट और हैबिट की बात करते हैं, प्रेफरेंस की, प्रेफरेंसेस की बात करते हैं कि हमारा जो टेस्ट है वो चेंज नहीं हो रहा है, वो कांस्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट हम टैक्सेशन की बात करें कि गवर्नमेंट की जो टैक्सेशन की पॉलिसी है वो भी चेंज नहीं हो रही है। ये सारी चीजों को अज्यूम करेंगे कि कांस्टेंट है तभी ये Law of Demand प्रूफ होगा, जो कहता है प्राइस बढ़ेगी डिमांड कम होगा, और प्राइस कम होगी डिमांड बढ़ेगा, ठीक है। आ, हमने, अ, फर्स्ट जो, अ, लेक्चर है उसमें इंडिविजुअल डिमांड शेड्यूल बनाया था, उससे हमने ग्राफ बनाया था, एग्जैक्टली वही शेड्यूल और वही ग्राफ हमें यहाँ पर यूज करना होगा, अ, Law of Demand के लिए, ठीक है। एक बार वो लेक्चर जरूर आप देखिए, ठीक है।
ओके, नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा इस चैप्टर में वो है variation in demand. Variation in demand मतलब डिमांड का बढ़ना या डिमांड का कम होना। किसकी वजह से? प्राइस की वजह से। प्राइस के बढ़ने या कम होने से डिमांड पर जो चेंजेस आते हैं उसे हम कहते हैं Variation in Demand. ठीक है, तो दो टाइप के चेंजेस आ सकते हैं। एक हो सकता है एक्सपांशन, एक्सपांशन ऑफ डिमांड और दूसरा होगा कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड। ठीक है, ये डिमांड के चेंजेस है ड्यू टू प्राइस। ठीक है, सो मैं यहां लिखता हूं ड्यू टू प्राइस। ठीक है, changes in demand due to changes in price. Variation in demand means changes in demand due to changes in price. ठीक है, तो उसमें सबसे पहले हम एक्सपांशन ऑफ डिमांड पढ़ रहे। एक्सपांशन ऑफ डिमांड मीन्स होता है डिमांड का बढ़ना। ठीक है, डिमांड कब बढ़ेगी? अगर हम प्राइस की बात करें तो प्राइस जब कम होगी। ठीक है, सो एक शेड्यूल बनाते हैं, उसके बाद हम ग्राफिकली इसे प्रेजेंट करेंगे। सो प्राइस यहाँ लिख रहे हैं हमने प्राइस और यहाँ हमने डिमांड लिखा। तो प्राइस है सिक्स रुपीज़ और हम डिमांड कर रहे हैं टेन, टेन का डिमांड कर रहे हैं। टेन क्वांटिटी, टेन नंबर्स हो सकता है, केजी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। प्राइस, प्राइस कम हो रही है, प्राइस कम हो रही है, छः से प्राइस चार हो गई, प्राइस कम हो गई, तो डिमांड क्या होगा? डिमांड ऑफ कोर्स बढ़ गया, दस से बारह हो जाएगा। ठीक है, प्राइस फर्दर कम हो गई, दो रुपया हो गई, डिमांड और बढ़ जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा। ठीक है, सो इसे किस तरह हम ग्राफिकली प्रेजेंट करेंगे। सो ये आपका एक्स एक्सेस और ये है वाई एक्सेस। वाई एक्सेस पे हम प्राइस लिखते हैं और एक्सेस एक्सेस में हम क्वांटिटी डिमांडेड लिखते हैं, क्वांटिटी डिमांड डिमांडेड। ठीक है, ओके, तो वाई एक्सेस पे हमने प्राइस लिखा है, एक्स पे डिमांड लिखा है। जब प्राइस सिक्स थी तो हम क्वांटिटी जो डिमांड कर रहे थे वो थी टेन। ठीक है, सो ये एक हमें पॉइंट मिल गया। ठीक है, और जब प्राइस चार रुपया हो गई तो हमने डिमांड को बढ़ा दिया। ठीक है, ये आ, हमारी जो डिमांड है वो अब ट्वेल्व हो गई है।
ओके, तो देखिए ये हमारी ओरिजिनल प्राइस थी और ये ओरिजिनल डिमांड थी। छः से चार हो गई तो डिमांड बढ़ गया, डिमांड बढ़ गया, ठीक है। फर्दर जो प्राइस कम हो गई है तो डिमांड और बढ़ रहा है, ठीक है। देखिए अब डिमांड कितना हो गया, डिमांड 14 हो गया, ठीक है। सो एक लाइन ड्रॉ करते हैं हम, तो हमें एक ये लाइन हो गई, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट है A then B and C, ठीक है। छः से चार हो गई तो जो ये डिमांड है देखना इतना बढ़ गया, ये डिमांड हमारा इतना ये बढ़ गया डिमांड, ओके। और जब फर्दर प्राइस कम होती है तो ये जो डिमांड है ना, ये वाला जो डिमांड है ये हमारा ये बढ़ जाता है, ठीक है, ये okay. So point A to B क्या बताता है, पॉइंट ए टू बी बताता है इंक्रीज in demand, ठीक है। और पॉइंट बी टू सी क्या बताता है, अगेन इंक्रीज in demand, ठीक है। सो इसे हम कहते हैं एक्सपांशन ऑफ डिमांड। तो again expansion of demand means price की कम होने की वजह से डिमांड का बढ़ना, एक्सपांशन डिमांड का बढ़ना due to changes in price, ठीक है। कॉन्ट्रैक्शन की अगर बात करें, कॉन्ट्रैक्शन मतलब डिमांड का कम होना, डिमांड का कम होना रीजन क्या है, due to changes in price. तो डिमांड कब कम होगी, जब प्राइस बढ़ेगी, ठीक है। सो एक शेड्यूल बना लेते हैं प्राइस और डिमांड, ठीक है। हाँ, हम अज्यूम करते हैं कि हमारी जो प्राइस थी वो टेन रुपीज़ थी, ओके। टेन रुपीज़ पे हम आ, से फाइव के जी की डिमांड हम कर रहे थे, ठीक है। प्राइस बढ़ गई, दस से बारह रुपया हो गई, तो अब हम फोर की डिमांड कर रहे हैं। फर्दर प्राइस बढ़ गई, द फोर्टीन हो गई, तो हमने तीन की डिमांड किया। तो देखिए प्राइस यहाँ बढ़ रही है, डिमांड कम हो रहा है, ठीक है। इसे कहते हैं कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड, डिमांड का कम होना due to changes in price, ठीक है। ओके, ये एक्स एक्सिस पे हमने क्वांटिटी डिमांडेड लिया है, क्वांटिटी डिमांडेड, और वाई एक्सिस पे हमने प्राइस को लिखा है, ठीक है। तो देखिए प्राइस जब दस रुपया है तो हमने पाँच क्वांटिटी की डिमांड की है, तो ये हमारा ओरिजिनल हो जाता है point, okay, this is our original point, ठीक है। प्राइस बढ़ रही है, प्राइस बढ़ रही है, तो अब क्वांटिटी जो हम डिमांड कर रहे हैं वो कम डिमांड कर रहे हैं, ठीक है।
ओके, जब प्राइस बढ़ गई तो हमारी जो क्वांटिटी की जो है डिमांड वो यहाँ से यहाँ हो गई, पाँच से चार हो गई। फर्दर प्राइस बढ़ गई है, बारह से चौदह हो गई, तो क्वांटिटी अब चार से अब तीन पे आ गई है, ठीक है। तो ओके, आ, एक लाइन ड्रॉ हम लोग, हम एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, और इन सारे पॉइंट्स को हम नाम देते हैं। ओरिजिनल जो पॉइंट था वो हमारा ए था, ये बी है और सी है, ठीक है। सो देखिए पॉइंट ए और बी, ए टू बी हमें ये बताता है कि हमारा जो डिमांड है ना वो कम हो गया है, हमारा डिमांड कम हो गया है due to change in price, price के बढ़ने से, ठीक है। पॉइंट बी, पॉइंट बी और सी ये वाला पॉइंट बताता है ये, ठीक है, दस पॉइंट दस बी। देखिए डिमांड को क्या फर्क हो रहा है, डिमांड कम हो रही है, ठीक है। बी टू सी डिमांड कम हो रही है, प्राइस बढ़ रही है, ठीक है। सो इसे कहते हैं contraction of demand. Okay, so एक बार अगेन रिपीट कर रहा हूँ, Variation in Demand होता है changes in demand due to changes in price, ठीक है। Variation की दो पार्ट है, वेरिएशन इधर डिमांड बढ़ रही है या डिमांड कम हो रही है। तो जब डिमांड बढ़ती है तो हम उसे कहते हैं एक्सपांशन ऑफ डिमांड, और जब डिमांड कम होती है तो उसे कहते हैं कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड, ठीक है। सो होपफुली आप लोगों को ये, अ, Variation, अ, क्लियर है, ठीक है।